बाबुलाल मरांडी की तो बीजेपी में भी नए अध्यच बनने के बाद बाबुलाल मरांडी पूरी तरह से सक्रिय हो गया है और सबसे बड़ा सवाल अब यह है कि नेता प्रतिपक्च कौन होगा नेता प्रतिपक्च को लेकर अभी तक तस्वीर रिस्पस्ट नहीं हो होगा इन तमाम सवालों पर चर्चा होगी और उसके बाबुलाल मरांडी आला कमान से मिलने के बाद जार्खन में उन निर्देशों को आमली जामा पहनाएंगे तो बीजेपी भी चुनाओं को लेकर अभी से कमर कस्ती नज़रा रही है और जादा जानकारी के लिए हम सीध प्रतिपक्ष कौन होंगे और भी कई मुद्दों को लेकर बात होगी क्या मिल रहे हैं बिल्कुल देखिए बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष किये जाने के बाद पहला दोरा जो है आज बाबुलाल मरांडी का दिल्ली का हुआ है और इस दोरान वो प्रधान मंत्री मुलाकात करेंगे लेकिन इस मुलाकात में सबसे महत्पूर्ण जो भी सह है वो है फिल्हाल जब बाबुलाल मरांडी को विधायक दल का नेता चुना गया और उसके बाद नेता परतिपक्ष के तौर पर बिधान सभा में लगातार तीन वार जो नौटिस भी आये विधान स चेहरा आए तो ऐसे में जब अमित्सा से मुलाकात होगी और फिर जब राष्टी एद्यक्स जेपी नड़ा से मुलाकात होगी तो इस विशापर भी चर्चा होने है क्योंकि पिछले कुछ दिनों से कई नाम इस रेस में आगे आ रहे हैं कि नेता परतिपक्ष का जो चेहर कौन होगा दूसरी तरफ जो लोकसभाचुना और विधान सभाचुना होने हैं ऐसे में सबसे पहले प्रधान मंत्री से लोकसभाचुना को लेकर के बावुलाल मरांदी टिप्स लेंगे और उसके आगे अपने काम को बढ़ाएंगे संगठन में भी फेर बदल होने हैं एक से अधिक सीटे लोकसभाचुना और विधान सभाच सीट में कैसे जीते जाए इसको लेकर के भी एक तरह से बिस्तार से बातचीत कर बावुलाल मरांदी अपने काम पर अपने प्रदेश में बीजेपी के जो वह पंदर तारीक को जब अपना कार्यभार संभा लेंगे उसके बाद वह अपने काम को आगे बढ़ाएंगे तो बिल्कुल मदन लगता है कि तमाम नेताओं और कारकरताओं को भी आप बावुलाल मरांडी के लोटने का बेसबरी से इंतजार रहेगा बिल्कुल देखें अगर आप बीजेपी प्रदेश कारियाले में हलचल की बात देखें तो लगातार जब से बावुलाल मरांडी प्रदेश अध्यक्ष बने हैं उसके बाद नेताओं के आने का सिलसिला सुरू हो चुका है चाहे वो प्रदेश के अलग-अलग जिलो से हो या फिर अलग-अलग प्रकोष्ट के नेता हो वो उनमें उत्साह जो है काफी देखने को मिल रहा है और वो इंतिजार कर रहे हैं कि बावुलाल मरांडी जब दिल्ली से लोटेंगे और जब उनके पास एक रूप रेखा होगा कि आखिर जो आलाकमान निर्देश देंगे क या फिर इस हिसाब से आगे बढ़ाना है संगठन को इस तरह से अधिक सदिक सीट जीतने के लिए जो मंत्र होगा उसको लेकर जब बावुलाल मरांडी लोटेंगे तो किन चेहरों को बावुलाल अपने साथ अपने फौज में सामिल करते हैं ये देखने वाली बात होगी सबस्द चुनाओं को लेकर आगे क्या कुछ रहती है फिलाल हमारे साथ इतना ही अमेदी जे इजाज़त और आप देखतेरी न्यूस बाइस को नमश्कार